इस पीडियो में फ्रेंट्स हम हेज, हेव, हेड और बिल हेव इसका यूज करना सिखेंगें तो पहले आता है बच्चों हेव हेव याने हमारे पास कोई चीज होती है तो हम हेव का यूज करते हैं यसे मेरे पास एक कार है हेज, हेज का यूज हम वहा करते हैं उसके पास कुछ है अब वो चाहिए गल्स हो सकती है या वो हो सकता है उसके पास कुछ है जैसे कि उसके पास एक कार है she has a car she has a car head मेरे पास कुछ था या उसके पास कुछ था या पे हमें head लगाना है जैसे कि मेरे पास एक car थी I had a car ठीक है उसके पास एक car थी she had a car or will have मेरे पास कुछ होगा for example मेरे पास एक car होगी I will have a car ठीक है friends मेरे पास एक अच्छा घर होगा तो इसका sentence friends आप comment section मुझे जरूर बताईगा वीडियो अच्छी लगे like जरूर कीजिएगा चैनल पिना है तो प्ली चैनल को subscribe करने नहीं बुलिएगा मिलते हैं बच्चो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद